हलो अब्रीवन कैसे हो आप सब एक बार पुना स्वागत थे आप सभी का अमारे अपने योटूब चैनल स्यू कोचेंग क्लासेस पर उमीद करते हैं आप सभी मस्त होंगे बेहतर होंगे आप सभी की पढ़ाई वे अच्छेस चल रही होगी आज की इस वीडियो में हम देखे है उसमें से 5 अपवाद यानि की 5 एकसेप्सन है जिसमें 4 हमने आपको पहले ही कवर करा दिये थे अपोन प्रभाविता सह प्रभाविता बहु प्रभाविता और बहु विकल्पिता एक हमारा छूट गया था सहलगनता यानि की लिंक है जिसको आज की इस वीडियो में हम सम स्वतंत्र अपव्योहन के नियम का अपवाद है तो आपको लिखना है सहलगनता सहलगनता जो है मिंडल के स्वतंत्र अपव्योहन के नियम का अपवाद है यानि जो मिंडल का लाफ इंडिपेंडेंट एस्वाटमेंट है अथात स्वतंत्र अपव्योहन का नियम है उसका स अभी भी अकेले तो होते नहीं हैं। मान लीजी हमारे पास कोई एक गुरसूत्र है। यहां पे आप समझे कि हमारे पास एक इसमाल यहां पे जीन उपस्थित है। और यह हमारे पास जो दूसरा गुरसूत्र का जूड़ा है तो पहले गुरसूत्र में यहां पे मान लीजी कैपिटल भी जीन उपस्थित है। और दूसरे वाले गुरसूत्र में यहां पे इसमाल भी जीन उपस्थित है। तो यहां पे एक, दो, तीन, चार, हमने चार यहां पे जीन लिये हैं। अब चारो जीन जो हमने लिये हैं, यह चारो जीन आपस में एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। ऐसा किसमें बताया गया है आपके स्वतंत्र अपव्यूहन नियम के अपवाद में। तो मिंडल का जो स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम है। उसमें आपको यह बताया गया है कि जो युगमक होते हैं, यह आपस में एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। और किसी के साथ भी क्रिया कर सकते हैं जैसे माल लीजिए यहाँ पे चार प्रकार के जीने हैं तो यहाँ पे टोटल चार प्रकार की संताने जो है उत्पन हो सकती है अब वो चारों प्रकार की संताने कौन कौन सी उत्पन हो सकती है देखिए कैपिटल ए जो है क्रिया कर सकता ह तो यहाँ पे A भी बन जाएगा जीन फिर यह capital A जो है small B के साथ क्रिया कर सकता है तो capital A small B भी बन जाएगा फिर यहाँ पे आप देखिए यह जो small A है small A जो है अब capital B के साथ जो है यहाँ पे संयोग कर सकता है तो यह तीसरी प्रकार की संतान बन जाएगी चौथा जो है इसमाल A, इसमाल B के साथ संयोज कर सकता है तो यह जीन बनेंगे तो टोटल चार प्रकार की संतान यहाँ पे बन सकती है और इनमें जो लक्षन प्ररोप अनपात प्राथ हो गए F2PD में यानि जो फीनो टाइप रेशियो प्राथ होगा वो गण 9 रेशियो 3 रेशियो 3 रेशियो 1 ऐसा आपने पढ़ा है मिंडल के स्वतन तरभ्योहन के नियम में तो यदि F2PD काम रेशियो देखते हैं स्वतन तरभ्योहन के नियम में तो लक्षण प्रणूप जो है नव अनुपाते, तीन अनुपाते, तीन अनुपाते, एक का अनुपात प्राप्थ होता है, और यदि हम इनमें टेस्ट क्रास कराते हैं, यानि कि परिक्षणार्थ संक्रण कराते हैं, तो उनमें जो रेशियो प्राप्थ होता है सतंतर तो क्यों बन रही थी क्योंकि यहां पर युगमक एक दूसरे से पूर्टा स्वतंत्र होते हैं एक दूसरे से क्रिया कर सकते हैं अब आपको यहां पर समझना है कि सहलगनता में ऐसा क्या हो जाता है कि आपस में सहलगन जीन ही साथ साथ आ जाते हैं चलिए यहां पर हम समझते थोड़ा सा सहल अगनता के बारे में तो यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास एक कोई गुर्षूत्र है और एक दूसरा गुर्षूत्र है अब इसमें आप देखेंगे कि यहाँ पर मान लीजिए दोनों जीन जो हैं एक ही गुर्षूत्र पर उपस्तित है कैपिटल A भी उपस्तित है इसमें कैपिटल B भी उपस्तित है अब यहाँ पर जो दूसरा गुर्षूत्र है इसमें इसमाल A जीन उपस्तित है और इसमें इसमाल B भी उपस्तित है तब आपस में यह किवल दो ही प्रकार से क्रिया करेंगे या तो कैपिटल A जो है कैपिटल B के साथ क्रिया करेगा और इसमाल A इसमाल B के साथ क्रिया करेगा तो यहाँ पे दो ही प्रकार की संताने बने की कैपिटल A बी और यहाँ पे इसमाल A इसमाल B तो दो ही प्रकार की संताने बनेगी यानि यहां पर क्या होता है कि जो सहलगन जीन होते हैं अथा दोनों ही जीन जो है साथ साथ पीड़ी दर पीड़ी आ जाते हैं तो कहने के मतलब यह है कि जब दोनों ही जीन सहलगन जीन जो हैं आपस में एक साथ आएंगे तो इन्हें हम क्या कहेंगे सहलगनी जीन कहेंगे जब दोनों जीन आपस में साथ साथ आ जाएंगे जनकों से संतानों में तो इन्हें इन जीनों को हम क्या कहेंगे सहलगनी जीन कहेंगे और इसी क्रिया को हम क्या कहते हैं सहलगनता कहते है अब आपको यहां पर सहलगनता में एक चीज और समझना है सबसे पहले तो आपको सहलगनता की डेफिनेशन समझनी है तो देखी ऐसे जीन्स जो की एक ही गुड़ सूतर पर उपस्थित होते हैं आप सभी को पता है कि जीन्स जो होते हैं वनसागत की कारे की इकाई होती है अथात किसी भी अनुवानसिक लच्छनों को एक पीडी से दूसरी पीडी तक ले जाने के लिए जो सबसे छोटी यूनिट होती है वो होती है जीन और जीन जो होती है यह किस पर इस्थित होती है गुर्षूत्रों पर तो हर एक गुर्षूत्रों पर जो जीन होते है वो रेखी एक्रम में बिवस्थित होती है अर्थात उपस्थित होती है तो चुकि गुर्सूत्र जो होते हैं ये अनुवान सिक्ता की वहाख होते हैं अथात अनुवान सिक लच्छनों को एक पीडी से दूसरी पीडी तक ले जाने का काम कौन करते हैं गुर्सूत्र अब इन्हें गुर्सूत्रों पर उपस्थित होते हैं जीन तो जब जीन एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक जाएंगे इसका मतलब यह है कि गुर्ण सूत्र एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी पर जाते हैं आपको पता है कि गुर्ण सूत्र ही आपस में एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाते हैं अब चुकि जीन उपस्थित होते हैं गुर सूत्रों पर तो गुर सूत्रों के साथ साथ में जीन भी एक इस्थान से दूसरी इस्थान तक ट्रांसपर हो जाते हैं अर्था जनकों से संतानों में जीन भी पहुच जाते हैं तो यदि सहलगन जीन पहुच जाते हैं तो सेम पुनर योजन का मतलब है कि जब क्रासिंग ओभर हो जाएगा तो कुछ गुर्ष उत्रों की क्या हो जाती है जीनों की अदल बदली हो जाती है जिस कारण से सेम सहलगन जीन एक पीडी से दूसरी पीडी में नहीं जाते हैं और इसके अलाबा कुछ जो नए लच्छन आपको देखने को मिलते हैं वो इस क्रासिंग ओभर की बज़े से ही देखने को मिलते हैं जिसको हम कहते हैं पुनर योजन तो पुनर योजन हो जाता है तो आपको सबसे पहले तो समझना है कि सहलगनता है क्या या लिंकेज है क्या तो ऐसे जीन्स जो की एक ही गुर्ष उत्र पर उपस्थित होते हैं तथा हमेशा साथ साथ ही आगे संतानों में प्रदर्शित होते हैं ऐसे जीन्स को हम सहिलगन जीन्स कहते हैं मान लीजी एक गुण सूत्र के अंदर दो जीन उपस्थित हैं अब वही दोनों जीन यदि जनकों से संतानों में पहुँच गए हैं तो ऐसे जीनों को हम कहेंगे सहलगन जीन तथा इस क्रिया को हम कहेंगे सहलगनता और सहलगनता सब्द सबसे पहले किस ने दिया तो टी एच मौरगन ने दिया सहलगनता याद रखना है मेंडल के स्वतंत अभ्यूहन नियम का अपवाद है क्योंकि सहलगनता में आपने क्या देखा कि मेंडल का सोतंत अब विवन तो नियम क्या कहता है कि युगमक सोतंत होते हैं एक दूसरे से सोतंत रूप से क्रिया कर सकते हैं लेकिन हमने सहलगनता में क्या देखा कि आपस में दो जीन सहलगन होते हैं और साथ साथ ही एक PD से दूसरे PD में जाते हैं तो ये क्रिया कहलाती है सहलगनता आपको सहलगनता समझ में आ गया होगा अब हम समझते हैं types of linkage linkage दो प्रकार का होता है पहला है पूर्ण सहलगनता यानि इसको हम कहते है complete linkage और दूसरा है incomplete linkage यानि कि अपूर्ण सहलगनता सबसे पहले आपको थोड़ा सा यहाँ पर समझना पड़ेगा कि अपूर्ण सहलगनता और पूर्ण सहलगनता होती क्या है सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी पूर्ण सहलगनता की पूर्ण सहलगनता को समझने से पहले आपको एक चीज ये भी समझने पड़ेगी कि जैसे मान लीजी हमारे पास क्या है हमारे पास यहाँ पर पुना रियोजन समझ लेते हैं कि पुना रियोजन होता क्या है हमने क्या कहा कि मान लीजी हमने दो गुर्षूत्र लिया है एक गुर्षूत्र में Capital A और Capital B जीन उपस्थित हैं और दूसरे गुर्षूत्र पर Small A और Small B जीन उपस्थित हैं तो ये केबल दो ही प्रकार के जो हैं यहाँ पे संताने उत्पन करेंगे Capital A B और Small A B लेकिन कभी कभी क्या हो जाता है कि अब यही गुर्षूत्र हैं इनमें यदि मान लीजे Crossing Over की क्रिया हो जाती है तो सबसे पहले क्या होगा इनके Chromated अला होंगे अर्थात A के Chromated यहाँ पे आपको दिखाई देंगे और B के भी Chromated आपको इस प्रकार से दिखाई देंगे उसी प्रकार Small A और Small B वाले गुर्षूत्रों के जीन के भी Chromated बन जाएंगे तो यह Small A का Chromated बन गई इस प्रकार से और यह Small B का बन गया अब इनमें क्या होगा यहाँ पे Crossing Over होगा तो सहलागन जीनों में कभी कभी Crossing Over हो जाती है अब यहाँ पे देखिए Crossing Over हो गई तो Crossing Over जब होगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि यह जो Small B वाला जीन है यह Crash कर रहा है कहाँ पे यह Capital B वाले को Crash कर रहा है तो जब Crossing Over होगा तो यहाँ पे यह जो Small B वाला जीन है यह किसके साथ जुड़ जाएगा यह जुड़ जाएगा capital B के साथ में और यहाँ पर जो small B की जगे में यहाँ पर capital B जुड़ जाएगा तो दोनों की अदलब अदली हो जाएगी कैसे हो जाएगी आप देख सकते हैं गुर्ष उत्रों के खंडों में यहां पे चेंज हो जाएगा, यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे आप देखिए, यह कैपिटल भी कैपिटल भी है, यहां पे क्या हुआ, यहां पे जीन भी निमें हुआ, तो जीन भी निमें के कारण यहां पे यह जो कैपिटल भी था, Capital B यहाँ पर आपस में खंडों से एक दूसरे को काटा तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर चार प्रकार की आप क्रमसा संताने प्राप्त हो सकती है तो देखी Capital A Capital B यहाँ पर हुआ तो Capital A Capital B नार्मल है सेम उसी परकार यहाँ पर जिनमें सहलागनता नहीं हुई है यहाँ पर क्रासिंग ओवर जिनमें नहीं हुआ है तो यहाँ पर इसमाल A है और इसमाल B तो यह आप देख सकते हैं इसमाल A और इसमाल B अब इन दोनों में ज जिनमे की crossing over हुगा है, तो crossing over जिनमे हुगा है, तो एक में तो है capital A, और यहाँ पे capital B था, लेकिन change हो गया तो क्या हो गया, इसमाल B हो गया, तो जिनमे crossing over हुगा है, उनमें पुनर सयोजन हो गया, मतलब कुछ नए लच्छन भी, PD-D दर PD देखने को मिलेंगे, तो पुनर सयो आपको समझना यहाँ पे कि पूर्ण सहलगनता होते क्या है तो पूर्ण हम कहते हैं पूर्ण सहलगनता की यदि हम बात करते हैं तो इसका सबसे बड़ी एक्जामपल है मेल ड्रोसो फिला यानि की नर ड्रोसो फिला के अंदर पूर्ण सहलगनता यानि की complete linkage देखने को मिलती है इसमें आपको समझना पड़ेगा कि जैसे मान लीजे यही ऐसे जीन्स के बीच पाई जाती है जो कि एक दूसरे के गुर्ण सूत्र पर अत्याधिक पास पास उपस्तित होते हैं जिसके कारण जीन बीनिमे की क्रिया नहीं हो पाती है अब आपको समझना पड़ेगा यहाँ जैसे मान लीजे हमारे पास गुर्ण सूत्र है अब इस गुर्ण सूत्र में आपको समझना है कि मान लीजे यहाँ पे जीन कोई जीन उपस्तित है अब इस कैपिटल ए जीन के यदि पास में ही कोई जीन उपस्तित है तो capital A के पास में यदि कोई जीन उपस्थित है तो इन जीनों में यानि कि ये जो दोनों जीन है ये तो सहलगन जीन है तो सहलगन जीनों में क्या होगा crossing over की क्रिया नहीं हो पाएगी क्यों कि जीन जो होते हैं पास-पास यदि उपस्थित होते हैं तो उनमें crossing over की क्रिया नह तो इनने पुनर योगज नहीं बनेंगे और जब पुनर योगज नहीं बनेंगे तो इस प्रकार की सहलगनता को हम क्या कहते हैं पूर्ण सहलगनता कहते हैं यानि की complete linkage कहते हैं और इसके अलाबा आपने एक चीज ये भी देखी कि इसका सबसे बड़ी एक्जामपल किसमें द दोसो फिला के बीच कराया तो यह फवन पीड़ी में उन्होंने क्या देखा कि भूरे रंग एवं लंबे पंख वाली संताने ही प्राप्त होती है अब आप यहां पे देख सकते हैं बोलेंगे सर आप कैसे बता रहें तो आपको यहां पे समझना पड़ेगा किस तरह है हमने क क्या कहा कि मॉर्गन ने अपने प्रयोगों में क्या किया जो जनक लिया जनक में उन्होंने क्या लिया ग्रे यानि की भूरे रंग वाली उन्होंने क्या लिया डोसो फिला लिया मेल डोसो फिला और जिसके पंख कैसे थे लंबे थे इसका क्रास उन्होंने किसके सांथ कराय ब्लैक यानि कि ब्लैक रंग वाले जो डोसो फिला थी और अब सेसी पंखों वाले जो डोसो फिला थी उसके साथ इन्होंने क्रास करा दिया तो यानि उन्होंने भूरे रंग और लंबे पंखों वाली जो डोसो फिला है उसका क्रास उन्होंने black रंग और अवसेसी पंख वाली पंख वाली 200 फिला के साथ करा दिया तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भूरे रंग के लिए हमने जो जीन लिया है वो लिया है कैपिटल जी लंबे पंखों के लिए हमने जीन लिया है कैपिटल भी कैपिटल भी ब्लैक रंग के लिए हमने जीन लिया है इसमाल जी इसमाल जी और वेस्टेजियल जो हमारा अवसेसी यंग है अवसेसी जो पंक है स्वारी अवसेसी पंक के लिए उन्होंने क्या लिया है यहाँ पे इसमाल भी इसमाल भी लिया है अब देखी यहाँ पे जब F1 PD प्राप्थ होगी तो F1 संकर में हमको प्रभावी लच्छन दिखाई देते हैं तो यहाँ पे ग्रे और लंबे मतलब यहाँ पे हमको भूरे रंग वाली और लंबे पंखो वाली 200 फिला दिखाई देती है F1 PD में अब इसका क्या किया मारगन ने अब इसके वाद मारगन ने क्या किया कि F1 PD में उन्होंने टेस्ट क्रास कराया क्या किया उन्होंने F1 PD में उन्होंने अब टेस्ट क्रास कराया तो जब उन्होंने टेस्ट क्रास कराया किसी भी पाइरेंट्स का जो आप्रभावी जनक होता है उसका क्रास हम यफवन पेड़ी की संतती के साथ कराते हैं तो इस प्रकार के संकरन को हम क्या कहते हैं तो टेस्ट क्रास कहते हैं तो टेस्ट क्रास में हम क्या करेंगे कि यफवन संकर में जो हमको प्राप्त हुआ है अ प्रभावी जनक के साथ तो यहाँ पे आप्रभावी जनक क्या है? ब्लैक और बेस्टेजियाल पंख वाली जो डोसो फिला यह आप्रभावी जनक है तो इसके साथ हम ने क्राश करा दिया तो देखिए यह वन पीडी में हमको प्राप्त हुआ था ग्रे और लांग तो हमने ग्रे और लांग पंखो वाली हमने क्या ले लिया मेल डोसो फिला ले लिया इसका क्रास हमने करा दिया किसके साथ फिमेल डोसो फिला के साथ यानि कि जो यहां पर आपर रभावी जनक है आपर रभावी जनक के साथ हमने यहां पर क्रास करा दिया त तो कुछ इस प्रकार से संटार ने हमको प्राप्त होगी, तो जब हम इनमें आपस में क्रिया कराते हैं, तो हम यह देखने को पा रहे हैं, कि यहाँ पे केवल और केवल, यहाँ पे आप कैपिटल भी बना लीजिए, और यहाँ पे ब्लाइक और वेस्टेजियल पंक वाले ही, यहाँ पे डोसोफिला प्राप्त हो रहे हैं, कहने का मतलब यह है, कि यहाँ पे आपने यह देखा, कि मान लीजिए जैसे हमने लच्छन लिये हैं, हमने जनकों में जो लच्छन लिया था, जनकों में हमने क्या लच्छन लिया था जनक में हमने लच्छन लिया है ग्रे यानि कि भूरे रंग वाली और लंबी पंखो वाली हमने मेल 200 फिला को लिया है और इसके अलाबा आप देख सकते हैं कि हमने ब्लैक यानि काले रंग वाले और वेस्टेजियल पंक वाले यानि कि अफसेसी पंको वाले हमने 200 फिला को लिया था तो यह हमारे जनक थे सेम उसी प्रकार से यहां पे दो ही प्रकार की संताने प्राप्त होगी जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमको केवल और केवल लंबे पंखो वाली और भूरे रंग वाली ही संताने प्राप्थ होती है और आधी संताने जो है ब्लैक रंग की और अफसेसी पंखो वाली प्राप्थ होती है कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे सहलगन जीन पूरी तरे से एक पीडी से दूसरी पीडी में आ गए हैं जिस कारण से हमको पूरे एक प्रकार से यहाँ पे दो ही प्रकार से संताने देखने को मिल रही है जिस प्रकार से हमारे एक दम से जनक थे तो जनकों के समान ही संताने य जनक लच्छन ले करके और उनके बाद हमको यफवन पीडी प्राप्थ हुई यफवन पीडी का क्रास हमने किसके साथ कराया आपरवावी जनक के साथ कराया यानि कि हमने टेस्ट क्रास कराया तो हमने क्या देखा टेस्ट क्रास में टेस्ट क्रास में हमने ये देखा है कि हमक पूरित लिंकेज अप मेल लोसो फिला तो मेल लोसो फिला में पूर्ण सहलगनता आपने देखी इस पकार आप देखेंगे कि अपूर्ण सहलगनता क्या होती है तो उम्मीद करता हूँ कि complete linkage तो आपको समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं incomplete यानि की incomplete linkage की यानि की अपूर्ण सहलगनता की सबसे पहले आपको यहाँ पे just opposite समझना है किसका जैसे आपने पूर्ण सहलगनता देखी है सेम उसी प्रकार से है बस इसका opposite आपको करते जान से यहाँ पे पूर्ण योगज नहीं बनते हैं तो जब पूर्ण योगज नहीं बनते हैं तो पूरे के पूरे सहलगन जीन जनकों से संतानों में पहुँच जाते हैं तो इस प्रकार से पूर्ण सहलगनता हो जाती है और एक दम से जनकों के समान ही संताने प्राप्त हो जा जिस कारण से पुनर योगज बन जाते हैं और इस प्रकार की सहलगनता को हम क्या कहते हैं आपून सहलगनता कहते हैं तो आप समझ भी सकते हैं कि जब सहलगन जीन जो होते हैं इन में कुछ पुनर योगज बन जाते हैं जिस कारण से कुछ बिनमे हो जाता है थात इन में जीन बिनिमे हो जाता है तो उसे हम अपूर्ण सहलगनता कहते हैं और इस प्रकार की सहलगनता बेसिकली ऐसे जीनों के बीच में पाई जाती है जो की एक गुरुसूतर पर दूर दूर स्थित होते हैं सेम उल्टा आपको करते जाना है हमने आपको पहले ही बताया है हमने आपको क् पूरी दूरी स्थित होते हैं तो जब जीन दूरी दूरी स्थित होते हैं तो उन्में क्रासिंग ओभर की कई पूरर योगज बन जाते हैं अतिरिक्त और पुनर योगज के बन जाने के कारण ही तो नई प्रकार की संताने भी उत्पन हो जाती है अप्टूपीडी में तो कहने के मतलब यह है कि अपून सहलगनता जो होती है जब सहलगन जीनों में कुछ पुनर योगज बन जाते है अर्थात सहलगन जी जिनों में पुनर योगज बन जाते हैं और इस प्रकार की सहलगनता को हम आपून सहलगनता कहे देते हैं और आपून सहलगनता ऐसे जीनों के बीच पाई जाते हैं जो कि किसी भी गुर सुत्र में दूर दूर इस्थित होते हैं तो जब जीन में जीन दूर दूर इस्थित हो चांस उतना ही कम है क्योंकि जीन बिन में उतना ही कम होगा और इस प्रकार के जीन जो होते हैं आपूर सहलगन जीन कहलाते हैं तथा उनकी वनसा गति की दसा जो है आपूर सहलगनता कहलाती है अब आप यहां पे आपूर सहलगनता को पूरा का पूरा यहां पे आप ग्राफि हमने आपको क्या कहा कि पूर्ण सहलगनता में क्या होता है कि सहलगन जीन जो है पूरी तरह से संतानों में प्राप्थ हो जाते हैं अर्थात एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में पहुच जाते हैं लेकिन यहां पे क्या होगा पूर्ण सहलगनता में जीन बिन में हो जाएग और जब जीन भी निमें होगा तो नए प्रकार के यहाँ पे नए प्रकार के लच्छनों का भी समवेस हो जाएगा और थाथ नए प्रकार की संताने भी यहाँ पे बन जाएगी तो आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि incomplete dominance में क्या होता है या incomplete linkage में आपको क्या करना पड़ कि इसको सबसे पहले किस में देखा गया मक्के में देखा गया तो मक्के में देखा गया सबसे पहले अपून सहलगनता यानि जान हचिंसन ने सबसे पहले मक्के में जो है अपून सहलगनता खोजी इन्होंने क्या किया कि रंगीन बीज लिया रंगीन जो है रंगीन और भा capital C gene लिया जबकि भरे हुए बीजों के लिए उन्होंने यहाँ पे capital S, capital S gene लिया रंग हीन बीजों के लिए उन्होंने small C, small C gene लिया और यहाँ पे सिकुड़े हुए यहाँ जो बीज थे उसके लिए उन्होंने small S, small S लिया. अब आपस में देखिए जो F1 PD प्राप्थ हुई तो उसमें से एक तो आ जाएगा किसका है एक तो आ जाएगा भीए इसमें से Capital C, Capital S आ गया इसमें से आ गया Small C, Small S क्योंकि दोनों गुर्ष उत्रों के Did Jin क्या है एक समान है तो आप किसी को भी लियाए एक को तो एक इसका आ गया जैसे आप युगमक बनाते है ना तो युगमक में आपने देखा है कि आध्या आज्या आ जाते हैं उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए दो यहां पे Capital C है तो कराना है तो बैक क्रास जब हम कराएंगे तो इसमें हम क्या कराएंगे अप रहावी जनक के साथ हमको कराना है क्रिया और किसकी क्रिया करानी है तो इसकी क्रिया करानी है हमको किसके साथ यह जो यह फवन पीडी में हमको प्राथ हुए है इसकी क्रिया करानी है हमको किसके साथ बाइक क्रास कराना है अब होता क्या है एक्चुल में कि यहां पर बस आपको ध्यान देना है थोड़ी सी चीज हमने क्या कहा कि complete dominance में किसी ही प्रकार से complete linkage में यानि कि पूर्ण सहलगनता में किसी ही प्रकार से जीन बीन में नहीं होता है जिस कारण से पुनर योगज भी नहीं बनते हैं लेकिन यहां पर यह जो फवन पेड़ी प्राप्त हुई है इसमें क्या हो जाता है जीन बीन में हो जाता है देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है एक capital C और एक capital S को यहां पर लिख लेना है और इनके बीच एक बार आपको यह भी दिखा देना है कि इनमें जो है जीन बीन में हो रहा है तो जीन बीन में कैसे हो गा देखिए यह capital C है और capital S है अब इसमें जब जीन बीन में हुआ तो इसमाल C है और small c small s जिन में crossing over नहीं हुआ है वो हमने लिख लिया अब जिन में crossing over हुआ है उनमें आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे capital c था और जब crossing over हुआ तो इनमें क्या हुआ खंड आपस में अलग हो गए और यहाँ पे capital c के साथ जुड़ जाएगा आप यहाँ पे small s तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि capital c के साथ जुड़ गया यहाँ पे क्या small s जुड़ गया उसी प्रकार से आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि यह वाला जो small c है इस small c के साथ यहाँ पे small s जुड़ा हुआ था लेकिन जीन का बिन में हो गया तो खंड यहाँ से अलग हो करके यह small s जो है capital c के साथ जुड़ गया है और capital c के साथ जो capital s था यह small c के साथ जुड़ गया है तो small c के साथ यह जो capital s जुड़ गया है यह हमने दिखा रखा है तो चार प्रकार की यहाँ पे संताने प्राप्त हो गई अब कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे अब हम क्य कराइंगे गार्याओं कि यानि आप्रभावी जनक के साथ क्राइंगे आतरों मेरा क्या है रंग हीनुआ सिकुडए हुए जो बीज हैं इनके साथ हम क्या कराएंगे क्रास कराएंगे तो इनके साथ जब हम क्रास करा दिये तो देखें यहाँ पर क्या हो रहा है यह तो चारों ही प्रकार के जो संताने हैं यह तो क्रास करेंगी ही लेकिन यहाँ पर जो बाइक क्रास हम करा रहे हैं अपर भावी जनक के साथ तो यहाँ पर सेम सेम दोनों यहाँ पर गुर सूत्र सेम है तो हम यहाँ पर एक ले लेंगे युगमक जब बनाएंगे तो दो में से एक ही आएगा तो दो capital C में से एक capital C आ गया यहाँ पर स्वारी small C आ गया और small S आ गया तो यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं कि जब हम इनकी आपस में cross कराते हैं तो आपस में आप इनकी करा देनी है cross आपको देखिए तो direct आप ले आएए इसका क्रास करा दीजी इसके साथ फिर इसके बाद कैपिटल सी इसमाल इसका करा दीजी किसके साथ इसके साथ फिर एक बार इसमाल सी कैपिटल इसका करा दीजी इसके साथ तो चारों की क्रिया आपस में करा देनी है तो हमको जो संताने प्राप्त हो रही है अब आप यहाँ पे थोड़ा सा गवर करिए यहाँ पे capital C है और small C तो यहाँ पे यानि capital C प्रभावी है तो जब capital C यहाँ पे उपस्थित है यानि यहाँ पे आपको समझना है कि यहाँ पे मक्के कैसे प्राप्थ हो रहे हैं रंगीन मक्के प्राप्थ हो रहे हैं और यहाँ पे capital S, भी उपस्थित है, मतलब कि भरे हुए मक्की प्राप्त हो रहे हैं, इसमें आप आईए, तो इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है, कि इसमें हमको यहां पे यह दिखाई दे रहा है, कि small C, small C है, यानि कि रंग हीन, और small C, small C, small C, यानि आधे हमको कैसे प्राप्त हो रहे हैं, जो की कैसे हैं, जो की यहां पे प्रभावी नहीं है, अर्थात आप्रभावी हैं, कहने का मतलब है, यह है कि small C, small C, यादी मिल गए हैं, तो यह क्या है, यह है, रंग हीन यहां पे बीज, हमने बीज लिया है, तो बीज यहां पे रंग हीन कैसे लिया है, small C, small C और यदि इसमाले साता है, मतलब इसका क्या है कि सिकुडे हुए बीँच, तो आधे यहाँ पे हमको देख सकते हैं, कि रंग ही इनवा सिकुडे हुए बीच प्राप्त होते हैं, और आधे ही आपको देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे आधे से जादा यानि कि 96.4 प्रतीसत ज जिनमे की क्या है अलाग लच्छन है यानि की नए लच्छनों का समावेश हो गया है और ये जो 3.6 प्रतिसत नए लच्छन प्राप्त हुए है अथा जनकों से जो भिन लच्छन प्राप्त हो रहे हैं ये किसके कारण प्राप्त हो रहे हैं तो ये प्राप्त हो रहे हैं जीन की कारण और जीन बिनमय की कारण हो गया इनमें पुनर योजन और पुनर योगज के कारण जब इनमें नए प्रकार के जो जीन है वो पैदा हो जाते हैं जिस कारण से नए प्रकार की संताने भी दिखाई देने लग जाती है तो कहने का संतानों में नहीं आ पाते हैं क्योंकि उनमें क्रासिंग ओभर हो जाता है जिस कारण से कुछ जीनों की अदला बदली हो जाती है और पूरे के पूरे लच्छन जो हैं जनकों के समान संतानों में नहीं आ पाते हैं कुछ जीन की अदला बदली हो जाती है जिस कारण से पूनर योगज बन जाते हैं और पून सहलगनता नहीं हो पाती है और इस प्रकार की सहलगनता को हम कहते हैं आपून सहलगनता यानि की इनकंप्लेट लिंकेज तो उमीद करता हूँ कि आपको लिंकेज क्या होती है और पून सहल पूर्ण सहलगनता समझ में आ गई होगी मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंद मात्रम